तो काईसर आखिरकार वो दिन आ चुका है आज दिन है मेरी सेलरी आने का मैं काम करता हूँ इस पेटरोल बंपर यहाँ पर जो भी लोग आते मैं उनका पेटरोल भरता हूँ और आज आखिरकार वो दिन आ चुका है जिस दिन मुझे मेरी सेलरी मिलेगी और अपनी सेलरी से मै बहुत मज़े करने वाला हूँ चलो फड़ाओ फटसर ने बॉस के पास चलते हैं अरे बॉस मुझे मेरी सैलरी दे दो फ्रेंक्लिन मेरी बात सुनो मैं तुम्हें जोब से निकाल रहा हूँ कल से नहीं बलकी अभी से इस पैट्रॉल बंब को छोड़के तुम चले जाओ अरे सर क्यों मैंने क्या किया तुमारी वज़े से मेरा पैट्रॉल बंब नहीं चल बारा जितने भी लोग आते वो तुम्हें देखकर डड़ जाते और बोलते इतना काला लड़का उसकी वैसे वो यहां से पैट्रॉल नहीं बलाते अरे तु सर इसमें मैं क्या कर सकता हूं मैं काला हूं तुम सिर्फ काले नहीं तुम बहुत ही जादा काले हो इसलिए मैं तुम्हें जॉब से निकल रहा हूं निकल जाओ यहां से अच्छा दीके सर मैं चला जाओंगा मेरी सेलरी तु देदो कौन सी सेलरी मैंने तुम्हें जॉब से रिकाल दिया इसलिए तुम्हें सेलरी भी नहीं मिलेगी अरे सर पर ये तो पिछले माईने की सेलरी है पिछले माईने तो मैंने डंग से काम किया दरा मिली सेलरी दे तो मैं तुम्हें जानता नहीं हूँ कौन हो तुम अरे सर्फ क्या बोल रहे हो मैं आपके यहापे काम करता था मैंने तो तुम्हें पहली बार देखा है मेरे यहापर सिर्फ दो ही जरे काम करते है चिंटू और मिंटू और कोई काम नहीं करता अरे सर्फ यह क्या बोल रहे हो अरे चिंटु मेंटु तुमने तो सुना था अरे चिंटु मेंटु तुमने तो अभी भी सुना कि इसने मुझे जॉब से निकाला बताओ इसको मैं समझ गया ये तुम सब का प्लैन है मुझे पैसे दिये बिना जॉब से निकालने का मैं तुझे नए छोड़ूँगा ये लए चिंटू पिंटू तुम बिलो तुमारी ऐसे कि तैसे ही चलो याजर बड़ावड से निकल जाते हैं तो काईजर मेरे बॉस ने मुझे जॉब से निकाल दिया और पिछले महीने की सैलरी भी ने दी अब मैं क्या करूँगा मुझे समझ निया रहा मेरा बैंक अकाउंट का पैले इस बिलकुल जीरो है मैंने सुचा था जब मुझे सैलरी मिलेगी तब मैं कुछ कर पाऊगा अपने घर का रेंट दूँगा बिजली का बिल बरूँगा पर मेरे पास तो एक रुप्या भी नहीं है अब मैं क्या करूँगा कैसे रहूँगा अरे चलो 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 पूरा फ्रेंक्लिन पकड़ते हैं इसको और फ्रेंक्लिन क्या ले अरे कौन हो तुम मुझे परेशान मत करो मैं वैसे ही बहुत परेशान हूँ अच्छा बहुत परिशान है तो आजा फिर और परिशान करते है चुब चाब अपने हाथों पर कर ले अरे कौन हो तुम क्या हो गया हमारे बॉस ने तुझे बुलाया है उनको तुझसे कुछ काम है चल फड़ावट से गाड़ी के अंदर बैट वरना तेरा बेजा खोल दूँगा चल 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 जल्दी चल्दी गाड़ी में बैट अरे बड़ तुम लोग हो कौन मेंने क्या किया अरे बड़ू सब पता चल जाएगा बस गाड़ी में तो बैट अरे गाईसर ये लोग कौन मुझे का लेकर जारे मुझे सबत दिया रहा बड़ू तेरे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी काम है हमारे बॉस तुझे बताएंगे क्या काम है ए बड़ू देख हम अपने बॉस के गर पर आ गए और यहाँ पर तुझे तेरा काम मिलने वाला है आजा बड़ू बॉस मैं फ्रेंकलिन को ले आया ए ड्राइवर जल्दी अपने बॉस को बिला ए ड्राइवर जल्दी से अपने बॉस को बुला अरे क्या बोल रहे हो यह हमारे बॉस है हो सारी मॉस फ्रेंकलिन तुमारा नाम बहुत सुना है मैंने तुम बहुत ही बड़ी बड़ी चोरिया करते हो अरे नई सर वो तो मैं पहले करता था अब वो सारा काम मैंने छोड़ दिया है अब मैं विल्कु ढंक से अच्छे आजमी तरह जॉब करता हूँ क्या फिर तो तुम हमारे किसी काम के नहीं हो गोली मार दोसको ने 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 गोली मत बना अरे करता हो चोरी करता हो कभी कभी कर ले तो पर किसी को बताना मत बहुत बढ़िया फ्रैंक्लिन तो तुमें मेरे लिए एक बड़ी चोरी करनी पड़ेगी क्या चोरी कौन सी चोरी वो सब मैं तुमें बात में बताऊँगा पहले बताओ चोरी करोगे की नहीं और अगर मना किया तो गोली मार दोँगा अरे ये क्या बात हुई पहले पूछ रो चोरी करो कि नी और कोई आप्शन में ने दे रहे हो हाँ बोलने किलावा हाँ मैं चोरी करूँगा बहुत बढ़िया अगर तुमने ये चोरी सक्सेसफुली कर ली तो मैं तुमको बहुत ही अमीर बना दूँगा अरे ऐसे कौन से चोरी करनी है मुझे आजा लड़के मेरे साथ मैं तुझे बताता हूँ कहां पर चोरी करनी है अरे ये क्या यहाँ पर क्या मुझे गेम किलाले लेका है हो अरे बच्चे ये तो सरेफ हमारा भार का गेमिंग जोन है पर असली जगा इधर है मैनेजर आफिस में अरे आतो सरी मैं तुझे दिखाता हूँ यहाँ पर हमारा सीक्रेट अड़ा है किसी को बता ना मत अरे आपके यहाँ पर गेम खेलोगे फुल जा सिम सिम अरे यह क्या यह तो पूर गापूरो जो चला गया आजा बच्चे यह हमारा सीक्रेट बेज जहाँ पर हम सारी की सारी चोरिया प्लैन करते है बच्चे यहाँ पर हमने सब का सब प्लैन कर लिया है हर एक चीज कौन सा वेपन कौन सी गाड़िया कहा पर चोरियोगी मैं तुझे सब बताता रहूँगा और तुझे चोरी करनी है डाइमंड कसीनो में कया डाइमंड कसीनो अरे उधर तो बहुत जादा सिक्यूरिटी होती है अच्छा अगर मैंने चोरी कर ली तो मुझे कितना पैसा मिलेगा बच्चे तुझे दो चीज मिलेगी सबसे पहली हम तुझे जिन्दा छोड़ देंगे दूसरे चीज जितना तुने माल चुराया 10% दे रहा क्या सिर्फ 10% मुझे चाहिए 50% क्या 50% हाँ 50% वो नहीं हो सकता चल 11% दिया नहीं 40 9% चलो 30 8% अहे कम क्यों कर रहे हूँ जितना बोलेगा उतना कम अब 7% अचा नहीं नहीं 7% ठीक है बच्चे चलो चोरी शुरू करते हैं तो काईसर अभी आप देख सकते हो मैं इस ट्रक के अंदर आ चुका हूँ और इस ट्रक में हमें जाना है डाइमंड कसीनो में ये चोरी सही में बहुती जादा कदरनाक होने वाली है मुझे नहीं पता था कि डाइमंड कसीनो के अंदर चोरी होने वाली है और डाइमंड कसीनो में तो सही में बहुती जादा पैसा मिलने वाला है उस में से 7 याईनी 7% मुझे मिलने वाला है तो काईजर अभी आप देख सकतो यह है डाइमंड कसीनो और हम यहाँ पर आ चुके और हम इनके सिक्यॉरिटी बन क्या है तो हम यह में गेट से नीच आना पीछे वाले गेट से जाना है अंदर तो चलो एरफडावफ़ट से चलते हैं इनको लग रहा है कि हम इनकी सिक्यॉर सिक्यॉरिटी क्लिए इंटरेंस है। यह अग अरári कोई भी ने सकता हुआ हुआ तो इनको लग रहा है कि मैं भी सिक्यॉरिटी वाला हूं तो ऐसे छोलु आ पर रोक देते हैं तो काईसर अभाँ पर सिक्यॉरिटी चैको रहा है गाडीयों का और मेरा भी हमने अपने अपन वड़ावबट से काड़ी से उतरते और आपने अभे में देखाऊ कि कि मैं टकला हो चुका हूँ और मेरी दाड़ी आ चुकी है मतलब सर के बाल मुझे ओपर कैसा आगए तो मैंने अपना पूर का पूरा भेस मतल काया हूँ मास्क वास पहन काया हूँ ताकि मुझे कोई बाद में पैचानना पाए इस चोरी के तो फड़ावबट से चलते हैं अंदर इस खदरनाक सी चोरी को करते हैं ताकि हम सारे डायमंड कसीनो को लूट के बहुत सारा पैसा कामा पाए तो चलो है फड़ावबर्ट से बिना किसी देनी कि अंदर चलते हैं क्योंकि काईजर सारा का सारा कसीनों का पैसा इसी फ्लोर पर रखा जाता है और इसी फ्लोर पर हम आचुके हैं चोरी करने इन सब को लग रहा है कि मैं अधर पैसा डाल लाए हूँ क्योंकि मेरे दोनों ब्रीफ केस में पैसा है ऐसा इनको लग रहा है पर अंदर कुछ भी नहीं है खाली ब्रीफ केस लेके गूम रहा हूँ है सबसे पहले यहां पर अपन की कार्ड लगाएंगे चोंकि हमें उसने दी ती यह की कार्ड कहीं पर भी काम करता है मास्टर की कार्ड इसका नाम है किसी में भी लगा और वो लॉक खुल जाएगा और यह गेट हमारा खुल चुका है सबसे बड़ी सिक्यूरिटी आने वाली है आईये सर आईये आप पैसे डालने आया है ना हाँ मुझे पैसे डालने सिर्फ 50 मिलियन डॉलर्स बहुत अच्छी बात है आईये अभी सिक्यूरिटी डॉर खोल देता हूं और यह हमारा गेट खुलने वाला है इसका पास कोड़ हमको पता देगे था इस सिक्यूरिटी गार्ड नहीं इसको खोल डाला और अब मैं इसको खोल डालूगा यह ले चलो काहिसर इस सिक्यूरिटी वाले को मारती है और हम आचुके डाइमंड कसीनो के अंदर जोरी करने उनके लोकर में यहाँ पर तो बहुत ही बजाने वाला है अब देखना कितना सारा पैसा कितना सारा गोल्ड डाइमंड पता नहीं क्या क्या में मिलने वाला है चल्दी चल्दी लूटना शुरू करते है यह क्या यहाँ पर सबसे पहले मुझे कैश दिखाए पर उसने मुझ इसके अंदर जा पाए और ये डन तो काईसर अभी अब देख सकतो हम इसके अंदर आ चुके और यहां पर यह खदरनाक सी बैक के अंदर डाल लेते और ये पैंटिंग थी $5,000,000 डा Belgium इसको बने बैकम डालीया अब बाखी के पूर का पूरा का सीनो लूट लेते हैं वाटी की पाशोड़ के और कि सारे लोकसे वल्य Кईम आł करें जल्दी जल्दी। उससे मी इसते हैं पहले कि किसी सिग्षी तो फटावड इस पेंटिंग को काटके डालते अपने बैग में और ये पेंटिंग भी बहुत ही ज़दा मेंगी होने वाल ये तीन चार लाग दोयर की तो आराम से होगी और यहाँ पर बहुत सारे डाइमंड्स भी है इनको भी फटा लेते हैं युकि डाइमंड्स भी बहु भी उठा लिया उसके पाद बहुत सारा कैश भी उडालिया क्योंकि कैश भी बहुत ही ज़रूरी तो जितना कैश था मने वह सारा का सार अपने बैग में बर लिया अभी तक मेरे बाद फाइफ मिलियन डॉनर्स हो चुके थे पर अभी भी पूरा डाइमंड्स लूट ना ब चोड़ा सारा का साथा लूट लिए अपट जटतादा की काड या अपर लगाते हैं यहा से निकल ला है और काई बारी डामंड काशिमों की ही हिस्द्डशन होने बस यहां से कैसे बार निकल जै चलड़ ज़नि यहां से निकलते हैं क्योंकि हमें मिल चुके TON Kiss matar पेंटिंग्स डायमंड और गोल्ड में इन सब को हम कैश करवा के 400 मिलियन डॉलर्स ले सकते तो फड़ावड से डायमंड कसीनों से बाहर निकलते हैं तो अभी सारे के सारे कसीनों वालों को पता चल चुका है कि यहां पर कदर राक्सी चोड़ी हुई है इसलिए मैं यहां प हम से निकल लूँगा कोई मुझे देख नी पाएगा कोई मुझे डूड नी पाएगा इन सब को लगेगा कि मैं भी पुलिस अला हूँ और जोडा गया चोर उसको पकड़ो कहां पर है वो चोर क्या ही पागल बनाया है इनको चलो काई सर अब आरा यहां पे काम होगे पुलिस आ चुकी है यह तो बहुत ही जल्दी आ गई वैसे कभी टाइम पर ने आती पर आज तो इतनी सारी पुलिस आ चुकी है जल्दी से गाड़ी में बैठते और यहां से निकलते है उन गुंडों की बॉस ने मुझे बताया था यहां पर गाड़ी खड़ी रहेगी पर उसने बुर्ण पुलिस को आने में 10 मिनिट लगेंगे पर यहां पर तो अल्रेडी पुलिस आ चुकी है हमें कैसे ने पुलिस से एसकेप करवानी पड़े कि तब ही यह चोरी सक्सेस्फुल होगी अगर पुलिस वाले ने पकड़ लिया तो उनकी बॉस को कुछ नहीं होगा पर मुझे कम से कम सौ सालों के लिए जेल में डाल देंगे मतलब हमेशा हमेशा के लिए और मुझे जेल में नहीं जाना इसलिए मुझे कैसे मिकले के पुलिस से एसकेप करना ही होगा तो जल्दी जल्दी पुलिस एसकेप करवाते है ताकि हम उन चोरों के बॉस को उनके प पैसा लेके इसलिए मैं ये खतरनाक चार ट्रक्स भी लेके आगया हूं इन में सारा पैसा भर के हम यहां से चले जाएंगे मेरे पास तो बहुत सारा पैसा आने वाला है बस वो फ्रेंक्लिन जल्दी से आ जाए हेलो मैं आ गया मुझे पता है उस बॉस ने बोला था कि सारे के सारे पैसे लेका आना पर में एक रूपया भी नहीं लेका आया क्योंकि कैसर उस ते मुझे बोला था कि सर्फ 7% देगा और 7% से मेरा क्या होगा तो मैंने पहरे रहे सुझा है भाग जाता हूं पर फिर मैं सुझा मैं कहां भागूँगा ये कहीं नकई मुझे इसके इसको लगता है कि इसको बहुत सारा पैसा मिलेगा और ट्रक्स में भरके जाएगा पर इसको पता नहीं है इसको एक रुप्या भी नहीं मिलने वाला तो लेट्स को फुड़ावट्स अपनी गन निकालते ही कतर नाकसी स्नाइपर में खरीद कर ली क्या है उन पैसों से इन सब को मारना शुरू करते हैं वन टू त्री फॉर और ये फाइव अरे ये गोलिया कासा रही है जल्दी जाकर देखो अरे काईजर यहां पर तो बहुत सारे जने यह ले इसलिए मैं एक अधरनाक सी मिनी गन भी लेकर आया तो बड़ावट से मिनी गन के मूँ पर चलाते हैं अ आर्पीजी मिनी गन सारी की सारी गन जितनी वेपन शॉप में थी वो सारी की सारी खरीद ली और आर्मर भी मैंने बहुत ही अच्छे खरीद ली थे ताकि मुझे गोली लगे तो भी मुझे जादा कुछ हो नहीं के लो आर्पीजी खाओ आर्पीजी खाओ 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 तो मैं ये नहीं करता बर तूने मुझे सरिफ 7 परसंट देने को बोला अब मैं तेरे सारे गार्ड्स को मार दिया अब तेही बारी आ चुकी है Franklin Franklin मेरी बात सुनो बले मुझे एक रूपे ही मत दो पर मुझे छोड़ दो Franklin मुझे छोड़ दो छोड़ दू, ऐसा दो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, इसलिए ये तू बॉम का, अगर तू थोड़ा सा भी हिला, तो अभी की अभी ब्लास्ट कर दूँगा, और नहीं हिलेगा, तो थोड़ी देर बाद ब्लास्ट करूँगा, तो चलो यार फड़ाफट से चलते हैं, हमारा का यहाँ पर हो चुका है, अपनी स्नाइपर निकालेंगे, और वन, टू, त्री, और यह से के साथ, उन गुंडो का बॉस भी मर चुका है, और इनके सारे के सारे गुंडो को भी मार दिया, यह सोचने थे कि इनको बहुत सारा पैसा मेलेगा, यह बहुत ही अमीर हो जाएंगे पर इनको एक रुप्या भी मीला और सारे का सारा पैसा मेरा हो चुका है, क्या आप मेरा बैंक मेलेश देखना चाओगे, यह देखो, 400 मिलियन डॉलर्स, जो कि हमने चुराएं डाइमंड कसीनो से, अगर मैं इसकी बात सुनके 7% ले लेता, तो मुझे सिर्फ यहाँ 4-5 मिल लिया है पर वो अभी क्या भी करेंगे तो चलो फड़ा बढ़ सलते हैं बहुत सारी जी खरीते हैं ताकि हम यह चुरायावा पैसा खर्च कर सके तो काई सर अभी मैं आपको लेके जाने वाला हुमारे नए नए घर में घर नहीं पैंट हाउस हमारा जो घर है वो बिल्डिंग अगरी एक और लेंबोर्गी नहीं और यहां पर भी दो तिन खतरना खतरना गाड यह कडिये तो गाडिये तो मर्बस बहुत अच्छी अच्छी है पर हमारा घर इससे भी जादा तकड़ा है तो फड़ा अपर चलते हैं लिफ्ट में अपने घर पर आपको दिखाता हूं य जल्दी से यह देखो यहां से लॉसेंटोस का पूरा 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 विवता है इसके ऊपर कुछ भी नहीं है मताब इसके ऊपर रूफ ए डायक्ट वो भी हमारी है उधर भी चलेंगी पर सबसे पहले अपने घर देखना शुरू करते हैं सबसे पहले यहारा खदरनाक सा ब बनावा है वहां पर किचन यहां पर बार और यहां पर बीच आरी लिविग रूम खतरनाक सा बनावा है जो कि बहुत ही जादा खतरनाक लगता है सारे कि सारे डोट से और आटोमेटिक है और यह रहा हमारा सबसे पहला बेडरूम यहां से भी लोसेंटोस का बहुत ही मस्त आता है, सारी की सारी चीजे दिखती है Los Centos की, आप चलते हैं पर अपने दूसरे बेट रूम में, जो की बहुत ही ज़ादा बड़ा है उस वह बाहले से भी यहाँ पर अपना बढ़ी ऐसे बेटरूम यहां पर आणाम से सो सकते हैं पर आपी सोना नहीं है, यहाँ पर अफिस ह यहां पर काम कर सकते हैं सामने लो सेंटोस का बढ़िया सा व्यू आता है और यहां पर जाके अपना मसा बातरूम है वो भी इस खदरनाग बाट टब के साथ फड़ा वट से कमेंट करके बता हो आपको शावर जालक जैसे कि अभी आप देख से तो यहां पर शावर ले रहा यहां फूल पार्टी बाड़ा ओर देख सकते हैं हमने इस बार देख सकते हैं और झाल hy गतरनाक शाब और tau पर जो पीन गर्म इन पानी के सकते हैं और यह पर बैठ की पूरे लॉस्टेंड ओस के व्यू के बजह ले सकते हैं तो देखते हैं और बस और क्या कれない खरसीय शादा खतरनाक है और यह घर मेरा मेंने खईदा, 200 million dollars का, 100 million dollar के उपपर वाला फ्लोर और बाकि 100 million dollar कि वो पार्किंग, 200 million dollars हमने खर्च के, याहा पर यह बढ़ा सा सोफा है, यॉषाबर बादकी हाराम से टीवी देख सकते हैं, तो सारी की सारी चीज़े हम इस घर में कर सकते हैं, जो जो हम करना चाहते हैं, यहाँ पर एक और बात्रूम है, और वहाँ पर हमारे दोनों बेडरूम तो हमने देखी लिए, चलो अब उपर चलने की बारी, हमारा उपर मस्ती रूफ है, जो कि बहुत ही जादा ख़दरनाक है चलो बड़ा बट से, आपको उपर लेकर चलते हैं, यहाँ पर सीडी है, यहाँ से उपर जाओ, और हम आ गए हमारे ख़दरनाक से टॉप फ्लोर पर, मतलब टॉप फ्लोर तो वो था, यह है रूफ, यहाँ पर बेट के पार्टी कर सकते हैं, यहाँ पर लेट के आराम से सकते हैं, यह है प्लिकॉप्टर मैंने खरीदा 10 मिलियन डॉलर का, और वो सारी की सारी गाड़ेया मिला के 90 मिलियन, मतलब यार मैंने टोटल 300 मिलियन डॉलर कर दिये, पर अभी भी मेरे पास 100 मिलियन डॉलर का क्या करूँ, फटावट से कमेंट करके बताला कि मुझे तो ब उसलिए पड़ेया मिलियन डॉलर के लिए, और वो पताना बिल्कुल भी मत बूलना और आप तक के लिए, बाइबाइ!